तो दोस्तों, आजकल खीरा का सीज़न चल रहा है तो चलिए आज लेके आए हैं ये kheera ki recipe. तो यहाँ पर मैंने दो खीरा लिए हैं, उसके बाद थोड़ा सा कट करके इस तरीके से करेंगे जिससे कि खीरे का कड़वापन निकल जाए। फिर हम खीरे को छील लेंगे कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर मैंने खीरे के दो पीस कर लिए हैं, आप इस तरीके से दो पीस कर लीजिए। तो दो पीस कर लिए हैं, उसके बाद यहाँ पर हम खीरे के अंदर जो पल्प होता है उसको हम निकालेंगे इस तरीके से चाकू की हेल्प से। तो आप चाकू की हेल्प से आराम से इसको चारों तरफ से राउंड राउंड कर लीजिए, फिर चम्मच की हेल्प से इसे इस तरीके से निकाल लीजिए। तो यहाँ सभी खीरे से मैंने पल्प निकाल लिया है। अब एक बाउल लेंगे, बाउल में खीरे का पल्प ऐड करेंगे, फिर कटा हुआ इसमें एक प्याज ऐड करेंगे, एक टमाटर ऐड करेंगे। अब इसमें हम कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और साथ में ही यहाँ हम ऐड करेंगे धनिया और चटनी। हरा धनिया की चटनी ऐड की है, इमली की खट्टी मीठी चटनी ऐड की है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। यहाँ पर मैंने सेंधा नमक लिया है और हाफ टेबल स्पून चाट मसाला, हाफ टेबल स्पून जीरा भुना हुआ। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये सभी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं। अब यहाँ पर मैंने खीरे के जो पीस कट करके रखे हैं उसमें ये मसाला फिल करेंगे। तो सभी खीरे में इस तरीके से मसाला को फिल कर लेंगे। ऊपर से इसमें हम डालेंगे आलू की भुजिया, जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। तो इसी तरह से यहाँ पर मैंने ये खीरे की रेसिपी बनाई है। बहुत ही इजी है, स्नैक्स टाइम के लिए आप हल्की फुल्की भूख में इसको खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें।